BHDG 173 समाचार पत्र लेखन, इसका क्या रहेगा, चैप्टर नंबर पंद्रह है, ठीक है। इसमें लगभग कई सारे चैप्टर को देखेंगे, पंद्रह, चैप्टर नंबर पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस। कोशिश करेंगे सभी के सभी चैप्टर इसी में कवर करेंगे। जो भी अगर मान लो बाई चांस अगर बच गया तो उसको दूसरी क्लास में पढ़ा दूंगा, ठीक है। देखिएगा चैप्टर नंबर जो पंद्रह क्या है, शहरी वर्ग के लिए लेखन। भाई ये जो शहरी वर्ग होता है इसके लिए लेखन किस प्रकार से किया जाता है। सबसे पहले 15.5 शहरी वर्ग के संबंध में लेखन के कौन-कौन से क्षेत्र हैं, ठीक है, ठीक है भाई। भाई ये जो शहरी वर्ग है इसके लिए आप मान लो शहर के लोग हैं, ठीक है, शहर के लोगों के लिए आप समाचार में कोई फीचर लिख रहे हैं तो कौन-कौन से क्षेत्र हैं जिन पर आप लिख सकते हैं। दूसरा, विषय पर जो लेख लिखोगे किस प्रकार से आप उसका लेखन कर सकते हैं, यानी कौन-कौन से विषय का आप चयन कर सकते हैं जिन पर शहरी वर्ग के लिए लिख सकते हैं। यही थोड़ा इम्पोर्टेंट रहेगा क्योंकि इसी से रिलेटेड आपके, अ, क्वेश्चन एग्जाम में भी आते हैं, एग्जाम में भी पूछा जा सकता है, ठीक है भाई। ये जो शहरों में रहने वाले लोग हैं इनके लिए लेखन किस प्रकार से होगा या किया जाता है। 15.5 में देखिएगा क्या है, शहरी वर्ग के संबंध में लेखन के कौन-कौन से क्षेत्र हैं। तो पहला जो क्षेत्र है लोक और लोकाचार। कौन सा क्षेत्र है? लोक और लोकाचार। देखिएगा फीचर लेखन के लिहाज से शहरी जीवन सर्वाधिक लोकप्रिय क्षेत्र, यानी शहर, शहर के लोगों का जो लाइफस्टाइल है वो बहुत फेमस है, ठीक है भाई। अखबारों में पेज, पेज थ्री की संकल्पना में भी इसका योगदान है। राष्ट्रीय और क्षेत्रीय स्तर की पत्रकारिता ने बहुत तेजी से उस वर्ग पर फोकस किया है जो उदारीकरण का समर्थन करने में जीवन मूल्यों को अपनाने की वकालत करते हैं। यानी कह सकते हैं कि जो शहरी वर्ग है इसके बारे में बहुत ज़्यादा लिखा जा रहा है, ठीक है। जो उदारीकरण या वैश्वीकरण की बात करें, ठीक है, जो इसकी वकालत करता है उन लोगों और उनकी जीवन शैली से अवगत कराने वाले फीचर इन दोनों खूब लिखे जाते हैं। यानी शहर के लोगों का जीवन कैसा है, उनका लाइफस्टाइल कैसे है, वो क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, कैसे जीते हैं, उनका लाइफस्टाइल कैसा है, उनका नज़रिया कैसा है, उनकी जीवन शैली कैसी है, इस पर फीचर लिखा जा सकता है। कुल मिलाकर के यह क्षेत्र फीचर लेखन का केंद्र बिंदु है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि महानगरों में पार्टियों का चलन बढ़ रहा, भैया डेली डेली वहाँ पर पार्टी होती है, तेज़ी से वहाँ पर मनोरंजन पार्क हैं, फास्ट फूड सेंटर है, मल्टीप्लेक्स खुल गए हैं, मनोरंजन के नए नए साधन आ गए हैं।
मित्रता और प्रेम के बदलता नज़रिया शहर में बढ़ रहा है, फैशन आदि इस श्रेणी में आता है। इन सभी विषयों पर आप क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं। आज शहरों में, महानगरों में जिस प्रकार से पार्टियां होती हैं, इन पर फीचर लिखा जा सकता है, ठीक है। जो मनोरंजन पार्क हैं शहरों में हो रहा है, जो मनोरंजन पार्क है, इन पर फीचर लिखे जा सकते हैं। जो आज शहरों में फास्ट फूड सेंटर खुल गया है, इन पर फीचर लिखा जा सकता है। मल्टीप्लेक्स मनोरंजन के लिए जो अलग-अलग साधन हो गए हैं, और जो शहरों में जो फैशन है, इन सभी चीज़ों पर आप क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं। और ठीक है, और शहरों के लोगों के जो जीवन जो शैली है किस प्रकार से बदल रही है, इन सभी को हम विषय बना करके क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। दूसरा, शहरी जीवन में संघर्ष कितना है, क्योंकि भैया शहरों की जो लाइफ है वो भागती भाग दौड़ बड़ी ज़िंदगी है शहर के लोगों की, ठीक है। शहर के लोगों का जो जीवन है भाग दौड़ भरा है, भरा है, ठीक है, उसमें हमेशा वही रहता है। देखिएगा, जैसा कि हमने पहले कहा था कि सारी चकाचौंध के बावजूद शहरी जीवन काफ़ी दिक्कतों से भरा है, यानी शहर के लोगों के जीवन में चकाचौंध तो बहुत है, ठीक है। यानी अगर आप देखोगे तो सारी जितनी सुविधा, सुख सुविधा तो बहुत है, लेकिन शहर के लोगों के जीवन में सुख सुविधा तो पूरी है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर सुविधाओं, सुविधाएं तो हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ों का क्या संघर्ष भी है। एक अच्छे फीचर लेखन को इस क्षेत्र के बारे में तमाम मुद्दों को हम लिख सकते हैं। दरअसल शहरी जीवन में संघर्ष की अपार संभावना है। शहर में रहने वाले परिवारों का किस प्रकार विघटन होता है, शहर परिवार, शहर में जो परिवार हैं बड़ी जल्दी से टूट जाते हैं। शहरों में लोगों में जिस प्रकार का तनाव है, या शहर के लोग जिस प्रकार से अवसाद है, डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं, अकेलापन है शहरों में, एक प्रकार से शहरों में सुरक्षा को लेकर के असुरक्षा की भावना बहुत ज़्यादा रहती है, भैया कब आपको कब लूट लेगा, कौन आपका मोबाइल छीन करके भाग जाएगा, ठीक है। चैन स्नैचर जो होते हैं, महिलाओं के नाक कान गला जो पहने रहती हैं, ये छीन करके भाग जाते हैं। महिलाओं और लड़कियों के खिलाफ जिस प्रकार से शहरों में अपराध बढ़ रहे हैं, ठीक है। शहरी जीवन जो घनी आबादी है, हवा पानी वहाँ पर पूरी तरीके से प्रदूषित हो चुका है। यानी जो लोग शहरों में रह रहे हैं उन वहाँ पर देखोगे तो भाई शहरों में लाइफ जीना, जीवन जीना इतना आसान भी नहीं है। लेकिन हाँ, सुख सुविधाएं तो पूरी हैं शहर में, लेकिन आसान नहीं है। तो यानी शहरी जीवन में जिस प्रकार के संघर्ष हैं, इन संघर्षों को भी आप क्या कर सकते हैं, विषय बना करके, सब्जेक्ट बना करके आप क्या कर सकते हैं, उन पर भी फीचर लिख सकते हैं, उन पर भी फीचर लिखे जा सकते हैं। अगला, हमारे शहरों में बहुत सारी धरोहर हैं, ठीक है, या बहुत सारे स्मारक हैं, उन पर भी लिखे जा सकते हैं। शहरी जीवन की धरोहर, वहाँ की संस्कृति को पहचानना सचमुच बड़ा मुश्किल काम है। इसके लिए हम रोज़मर्रा के शहरी जीवन से अपना जीवंत संपर्क स्थापित करना होगा। आपने शहरों का अतीत समझना होगा। वास्तविकता यह है कि शहरी जीवन के इस क्षेत्र में काम बहुत कम है। अन्य क्षेत्रों की तुलना में इस क्षेत्र में फीचर लेखन ज़्यादा श्रम की अपेक्षा रहता है। थोड़ा विस्तार में देखा जाए तो हर शहर की एक अपनी खास संस्कृति है। भैया हर शहर की अपनी एक खास संस्कृति, हर एक कल्चर है। यह संस्कृति वहाँ की भाषा है, स्थापत्य है, परंपराएँ हैं, खान पान है, तौर तरीके हैं। जैसे हम बात करें जैसे लखनऊ है, इलाहाबाद है, वाराणसी है, जयपुर है, भोपाल है, ग्वालियर है, इन शहरों में अपनी खास संस्कृति है, इनका अपना खास खान पान है। धीरे धीरे ख़त्म हो रहे। आज शहरों में जो संस्कृति, कल्चर, सभ्यता जो पतन हो रहा है, इनका भी आप लिख सकते हैं। शहरों में किस प्रकार से शहरी जीवन में परेशानियां हैं, उनका जीने में लोगों का जो हौसला है, इन शहरों के जीवन, लोगों के जीवन में जो विविधता है, ठीक है, इन सभी पर हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके क्या कर सकते हैं, फीचर लिखे जा सकते हैं। अखबारों में इन सब के बारे में हम लिख सकते हैं, इनको विषय बना करके, ठीक है। अगला हम बात करेंगे विषय पर लेखन, यानी अगर शहरी जीवन पर, यानी शहर के लोगों पर अगर आपको फीचर लिखना है, मान लीजिए कि आपको भैया शहर के लोगों के बारे में लिखना है, उनका कौन से विषय पर लिखेंगे, तो विषय कौन है, बदलता शहरी समाज। आज का जो शहरी समाज है वो पूरी तरीके से बदल रहा है, ठीक है। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि बदलते शहरी समाज जो है मुख्य धारा का राष्ट्रीय पत्र, पत्रकारिता में खास हिस्सा है, यानी शहर के लोगों का जो आकर्षण है वह पत्रकारिता में मुख्य केंद्र है। शहर के लोग कैसे रहते हैं, उनकी दिनचर्या कैसे है, उनका कल्चर कैसे है, इन चीज़ों पर न्यूज में यानी न्यूज़ पेपरों में लिखा जा रहा है। एक इसकी एक बड़ी वजह है उपभोक्तावाद का प्रसार। लोगों का रहन सहन में तेज़ी से, यानी शहर में जो लोग रहते हैं उनके रहन सहन में जो तेज़ी से परिवर्तन आ रहा है, हम इसी पृष्ठभूमि का इस्तेमाल महज सूचनात्मक और सपाट किस्म का आलेख देने की बजाय रचनात्मक ढंग से कर सकते हैं। हम बदलते शहरी समाज की धड़कनों को पकड़ सकें तो कई दिलचस्प विषय आएंगे। इसके लिए भारतीय समाज की बदलती मानसिकता के, यानी किस प्रकार से शहरी लोगों का मानसिकता बदल रही है, किस प्रकार से उनका समाज बदल रहा है, इन सभी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके। मनोरंजन का एक प्रकार से शहरों में जो नया चेहरा आया है, जो शहरों में मोहल्लों में साइबर कैफ़े खुल गए हैं, लोग घंटों घंटों क्या करते हैं, अजनबियों से शहरों में क्या करते हैं, चैट करते रहते हैं। एफएम रेडियो बेहतर ध्वनि स्तर शहरों में जो दिलचस्प लोगों को दिलो दिमाग पर छा रहा है, वहीं पर मोबाइल एफएम ने भी एक नई संस्कृति विकसित की है। तो इस प्रकार से शहरों में जो नया परिवर्तन है मनोरंजन को लेकर के, इंटरटेनमेंट को लेकर, शहरों में जो खान पान पूरी तरीके से बदल गया। शहरों में भैया फास्ट फूड कितना ज़्यादा खाया जाता है, इनसे बहुत सारी बीमारियां भी फैलती है। तो इन सभी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके, सब्जेक्ट बना करके लिखा जा सकता है, ठीक है।
अगला, शहरी मध्यम वर्ग क्या है? शहरों में जो मिडिल क्लास फैमिली यहाँ देखिएगा, शहरी मध्यम वर्ग ने मध्यम वर्ग ने बीते डेढ़ दो दशकों से उदारीकरण की ताज़ा हवा में सांस लेना शुरू किया है, लेकिन उसकी मुश्किलें कम नहीं है। मध्यम वर्गीय परिवारों में जीवन की जद्दोजहद, शहर में जो मिडिल क्लास फैमिली होती भैया, उनको जीवन यापन करना ही बहुत मुश्किल है। शहरों में हर चीज़ तो पैसे से मिलता है, पानी तक पानी तक पैसे का है, हर चीज़ पैसे का है, यानी कह सकती हो कि उनको जीवन यापन करने में जो समस्या आती वो है। आ, कभी देश भर की बेहद लोकप्रिय टीवी सीरियल हम लोग जिस मध्यम वर्गीय परिवार के संघर्ष की दास्तां बयां करता था, माहौल भले बदल गया मगर मध्यम वर्गीय संघर्ष वही है। भारतीय मध्यम वर्ग की मानसिकता इस फाक the great the great Indian middle class में पवन कुमार शर्मा लिखते हैं। यानी कह सकते हैं कि आज जो मिडिल क्लास फैमिलियाँ शहरों में, उनको जीवन जीने के लिए जिस प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है, इस विषय को भी हम क्या कर सकते हैं, सब्जेक्ट बना करके लिख सकते हैं। आज शहरों में जिस प्रकार से कह सकता हूँ कि शहरी युवाओं में जो बेरोजगारी है, शहरों में कामकाज जो महिलाओं की परेशानी होती है, इन सभी को हम क्या कर सकते हैं, सब्जेक्ट बना करके फीचर लिखा जा सकता है। शहरों में बढ़ते अपराध और सुरक्षा को, आज शहरों की बात करें तो शहरों में भैया लगातार अपराध बढ़ रहा है। रोजी रोटी की तलाश में महानगरों में और महानगरों की ओर लाखों लोगों का पलायन होता है। भाई आज गांव से शहर की ओर बहुत सारे लोग आते हैं रोटी रोजगार के लिए, लेकिन सबको रोजगार नहीं मिलता ना, बहुत सारे लोग गलत काम में चले जाते हैं, कुछ लोग अपराध करने लग जाते हैं। उदारीकरण की लहर ने शहरों का पूरा परिवेश बदल दिया है। विभिन्न वर्गों के बीच सामाजिक असमानता जो दिखाई पड़ती है, शहरों में होने वाले जो अपराध है बड़ी संख्या में, यही वजह सामाजिक असमानता भी है, जिसके साथ जिस तरह से उपभोक्तावाद ने भौतिक महत्वाकांक्षा में भी हवा दी है, उसके चलते ऐसे लोग भी अपराध में लिप्त हो रहे हैं जिसकी कोई आपराधिक पृष्ठभूमि नहीं। यानी कह सकते हैं कि शहरों में जिस प्रकार से अपराध बढ़ रहा है, क्योंकि शहरों में बड़ी संख्या में लोग पलायन करके आते हैं रोजगार को तलाश के लिए। भैया सबको तो नौकरी नहीं मिलती है ना, तो कुछ लोग अपराध में चले जाते हैं। तो शहरों में जिस प्रकार से अपराध बढ़ रहा है, शहरों में जिस प्रकार से असुरक्षा बढ़ रही है, शहरों में जिस प्रकार से प्रॉब्लम है, चाहे आपराधिक समस्याएं बढ़ रही, शहरों में बहुत होता ना, अरे हो, ये रोहतक में भी बहुत ज़्यादा होता हमारे यहाँ पर। क्या करते हैं, जैसे कोई महिला जा रही है तो उसका कान का छीन करके भाग जाएंगे, इसको हमारे यहाँ बोलते हैं चैन स्नैचर। ये क्या करते हैं, रास्ते में कोई जा रही तो किसी का बाली छोड़ के भाग गए, किसी का झुमका, किसी का कंगन का, किसी का हाथ का, किसी का कहीं का, ऐसे भाग जाते हैं छीन करके। छीना झपटी हो रही शहरों में होती है ना, कोई मोबाइल लेकर के हाथ में चला, इस छीना झपटी चल रही है।
हाँ जी सर।
तो ये यानी इस, इस प्रकार के जो शहरों में अपराध है, छोटे मोटे बाइक बाइक वाले जो आते हैं ना, बाइक पर आएंगे आएंगे, कोई लेडीज जा रही है, गले में कुछ पहना हुआ खींच के भाग जाएंगे, कान तो कान में से खींच करके भाग जाते हैं। तो इस शहरों में जो आपराधिक समस्याएं हैं वह लगातार वो बढ़ रही हैं, इन पर भी हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके इन पर भी भैया लिखा जा सकता है।
ठीक है, शहरों में जो गरीब तबका है या जो मलिन बस्तियाँ हैं इन पर लिखा जा सकता है। जो शहरों में शहरी जीवन खूबसूरत तस्वीर की यह तकलीफ देह और अनिवार्य पहलू है जो बताता है कि सारी चकाचौंध के पीछे कहीं अंधेरा है। लाखों लोगों की संख्या में शहरों में आजीविका तलाश करने के लिए आने वाले न्यूनतम शर्तों पर दिन बिता रहे हैं। वह दिन रात कड़ी मेहनत करते हैं, इसके बावजूद उन्हें कभी नहीं बना। आज शहरों की बात करूँ तो शहरों में बहुत सारी जो बस्तियाँ बसी हुई ना, इन पे भी आप सब लोग देखते होंगे ना। शहरों में अगर आप देखोगे तो तमाम तरह की चीज़ें जो आप यहाँ पर देखने मिलती है। जैसे दिल्ली में जाओगे तो दिल्ली में कितना झुग्गी झोपड़ी है, तो जो मलिन बस्तियाँ हैं शहरों में, जो गरीब तबका है उसको भी आप क्या कर सकते हैं, विषय बना करके उस पर भी हम क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं, उस पर भी फीचर लिखा जा सकता है। ये जो शहरों में जो गरीब वर्ग है, जो मलिन बस्तियाँ, उनको किस प्रकार की समस्या है, उनको किस प्रकार की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है, इन सभी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, सब्जेक्ट बना करके या विषय बना करके इन पर भी लिखा जा सकता है। ठीक है, अगला पार्ट देखिएगा, अगला जो इसमें रहेगा, ठीक है, नेक्स्ट हमारा जो रहेगा शहरी कामकाजी जीवन। ठीक है, अगला जो इसमें रहेगा देखिएगा नेक्स्ट पार्ट क्या है, शहरी कामकाजी जीवन देखिएगा। ठीक है, आज शहरों में जो कामकाजी जीवन है इसको भी आप क्या कर सकते हैं, विषय बना करके लिख सकते हैं। ठीक है, जो शहरी कामकाजी जीवन है उसका भी आप विषय बना करके लिख सकते हैं। देखो, शहरी वर्ग के लिए लिखे जाने वाले फीचर का यह एक अहम हिस्सा है कि शहरी कामकाजी जीवन दरअसल पहले से फीचर का विषय बनता रहा है, या सिर्फ बदलाव की चकाचौंध को नहीं देखता बल्कि उसका तथस्थ और तथ्यपरक मूल्यांकन भी हमें करता हुआ दिखाई पड़ता है। हम जैसे विषय बना सकते हैं कि शहरों में जो कामकाजी जीवन है, जैसे मैंने आपको बताया कि शहरों में जो कामकाजी जीवन है, जो शहरों में चकाचौंध हम नहीं नहीं देखते हैं, बल्कि उसका तथस्थ और तथ्यपरक मूल्यांकन करते हुए बिंदुओं का विश्लेषण करता है, जो कामकाजी शहरी जीवन के लिए काम साबित करते हैं। रोजगार व्यवसाय के नए अवसर हैं, शहरों में कार्यालय की संस्कृति बदल रही है। नहीं, शहरों का जो कामकाजी जीवन है, आज शहर में देखो भैया तो हर कोई काम करता ही रहता है, कोई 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 आ रहा है, इतना काम करते शहर वाले, इतना काम करते कि आप सोच नहीं सकते। तो पूरी तरह के जो शहरों में जो काम काज का जो जीवन है मूल्य पूरी तरीके से बदल गया। इन पर भी हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके लिख सकते हैं। अगला, शहरी नियोजन नागरिकता को शहरी जीवन के अनेक शहरी जीवन के अपने कुछ सकारात्मक मूल्य हैं। किसी शहर का विकास कुछ भी मूल्य हो और कुछ व्यवस्थाओं को ध्यान में रखते हुए किसी नियोजित तरीके से होता है। आमतौर पर एक सुरक्षित, साफ सुथरे, परस्पर सहयोग से भरे प्राकृतिक सानिध्य में रहने वाले शहरी जीवन ही आदर्श माना जाता है। लोगों से अपेक्षा है कि जाती हुआ कि बेहतर नागरिक बने, शहरी लोगों को बेहतर बनाने में मदद करेंगे। इन विषयों पर भी कह सकते हैं कि शहर के जो लोग हैं वह एक बेहतर नागरिक बने, एक बेहतर देश के लिए इंसान बने, इनसे भी कल्पना की जा सकती है। यानी इस प्रकार के फीचर भी लिख सकते हैं कि शहरी लोगों में भी संवेदनशीलता हो, ठीक है, लोगों की मदद करें, लोगों की हेल्प करें और एक अच्छे नागरिक बने। इस प्रकार के विषय को भी आप क्या सब्जेक्ट बना करके क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं। इनका भी विषय बना करके हम फीचर का लेखन कर सकते हैं। तो शहरी जो वर्ग है, जो शहर के लोग हैं, उन पर भी तमाम सारे विषय हैं। शहरों में किस प्रकार से भैया अपराध बढ़ रहा है, शहरों में किस प्रकार से अगर हम देखेंगे शहरी जीवन समस्या है, शहरों में जो चकाचौंध है, शहरों में जो खान पान बदल गया है, संस्कृति बदल गई बदल गई है, सभ्यता बदल गई है। शहरों में लोग तो बड़ी संख्या में आते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को अब भी बेरोजगारी है। शहरों शहरों में भी बेरोजगारी मौजूद है, ऐसा नहीं शहर में कोई बेरोजगारी नहीं, आपको गांव में ही बेरोजगारी दिखाई दे। तो इन सभी चीज़ों पर हम क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं। अखबार में इन पर हम क्या कर सकते हैं, फीचर लिखा जा सकता है। तो पंद्रहवां चैप्टर जो है शहरी वर्ग जो है, इनका कौन कौन सा विषय है जिन पर हम फीचर लिख सकते हैं, फीचर लिखा जा सकता है। इससे रिलेटेड आपका जो क्वेश्चन हो सकता है वह एग्जाम में आ सकता है और एग्जाम में आपसे पूछे भी जा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि पंद्रह पॉइंट बारह में क्या इसका सारांश दिया गया। तो पंद्रहवां चैप्टर ए था, ठीक है। अगला चैप्टर भी हम देख लेते हैं जो इसका नेक्स्ट चैप्टर रहने वाला है, ठीक है। अगला चैप्टर क्या है, chapter number sixteen, chapter number सोलह, ग्रामीण वर्ग के लिए लेखन, यानी ग्रामीण वर्ग के लिए हम लेखन किस प्रकार से कर सकते हैं। तो इसमें सिक्सटीन पॉइंट थ्री है, एक ही है इसमें इम्पोर्टेंट है, ग्रामीण फीचर के विषय का चयन और लेखन कैसे कर सकते हैं। ये जो ग्रामीण वर्ग है उसके लिए हम किस प्रकार के फीचर लिख सकते हैं। भाई गांव के लोगों के लिए किस टाइप का फीचर लिखा जाएगा, गांव के लोगों के लिए किस प्रकार से समाचारों में फीचर लिखे जा सकते हैं, उनको हम देखते हैं गांव के लोगों के लिए जो करेंगे। तो यहाँ पर देखिए 16.3 आ गया है, ग्रामीण फीचर लेखन के लिए विषय का चयन कैसे करें। तो ग्रामीण जो समाज है उसके लिए फीचर कौन है, सबसे पहला कृषि, एग्रीकल्चर सेक्टर को लेकर के। ग्रामीण समाज मुख्य रूप से भैया कृषि पर आधारित है। गांव के जो लोग हैं खेती करते हैं, इसलिए खेती यानी एग्रीकल्चर चीज़ों पर आप फीचर लिख सकते हैं। लेकिन आबादी बढ़ने के साथ साथ जहां लोगों की निर्भरता दूसरों क्षेत्रों पर बढ़ी है, परिवार बंटने से खेत भी बट गए हैं, भवनों के निर्माण के लिए ज़मीनों के उपयोग से खेती लायक ज़मीन नहीं है, इसलिए छोटे खेतिहर किसानों की संख्या बढ़ी है। जो किसान भूमिहीन किसान थे उनकी स्थिति में कोई सुधार नहीं आया। लाखों एकड़ ज़मीन अभी बंजर पड़ी है। भूदान के जरिए ज़मीनें प्राप्त हुई थी, उनका बंटवारा अभी तक ठीक नहीं हो पाया। पश्चिम बंगाल को छोड़कर अन्य राज्यों में भूमि हनबंदी कानून पर अमल न होने के कारण अतिरिक्त ज़मीन पर कब्जा जमाए बड़े किसानों से लेकर के सीमांत और भूमिहीन किसानों को बंटने का काम तो दूर की बात है, आंदोलन चल रहे हैं। यानी कह सकते हैं कि गांव के लोगों पर अगर आप फीचर लिख सकते हैं तो सबसे पहले कृषि को सेक्ट, कृषि यानी कृषि को विषय बना करके आप लिख सकते हैं, भैया कौन सी फसल बोनी है, ठीक है, फसल की कटाई कैसे कर सकते हैं। आज के समय में जो खेत हैं, खेतों, खेत धीरे धीरे घट रहे हैं, तो हम कम ज़मीन पर कौन सी फसल का उत्पादन करें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन कर सकें। आज हम अन्य चीज़ों का उत्पादन कैसे करें, फूल की खेती कर सकते हैं, या मान लीजिए किसी सब्जियों की खेती कैसे करें, फल की खेती कैसे करें, इन सभी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके लिख सकते हैं। आज किसानों की जो समस्याएँ क्या हैं, किसानों की जो प्रॉब्लम है, किसानों को जो यूरिया है, खाद है, या किसानों के लिए जो पेट्रोल है, डीजल है, ये कितना महँगा पड़ रहा है, या किसाई किसानों की जो सिंचाई सिंचाई की समस्या है, क्योंकि पानी धीरे धीरे कम हो रहा, इन सभी विषयों को हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके और पूरा जो लेखन है वह एग्रीकल्चर सेक्टर बेस को हम कर सकते हैं। यानी क्योंकि किस जो किसान समाज है वो जो पूरी तरह की यानी गाँव का जो समाज है एग्रीकल्चर पर बेस करता है, यानी कृषि से संबंधित विषयों को हम मुद्दा बना करके गाँव के लोगों के ऊपर हम क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं। ठीक है, ये एक विषय बन सकता है हमारे लिए, गाँव के लोगों के लिए अगर आपको लिखना है। दूसरा क्या, ग्रामीण विकास को लेकर के गाँव के लोगों का विकास हो, गाँव के लोगों का डेवलपमेंट हो। देखोगा केंद्र और राज्य सरकारें गाँव के विकास के लिए तरह तरह की योजना चलाती हैं। तो भैया गाँव के लोगों के लिए सरकार कौन सी योजना चला रही है, गाँव के विकास के लिए सरकार क्या काम कर रही है। गाँव में अनेक समस्याएँ हैं, जैसे शिक्षा की समस्या है, निपटाने के प्रति गाँव के लोगों को जागरूक करने के लिए हम फीचर लिख सकते हैं। इसलिए लोगों को शिक्षित बनाने के लिए मकसद से सभी लोगों तक शिक्षा की पहुँच सुनिश्चित हो, यानी सर्व शिक्षा अभियान जो अभियान शुरू किया गया है, इस पर हम क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं। यूपीए सरकार ने शिक्षा मद में पहले अधिक धन मुहैया कराए का वचन दिया है। पहले सकल घरेलू उत्पाद का महज चार फीसदी ग्रामीण खर्च का प्रावधान था, अभी वही पूरी खर्च नहीं हो पाता है। इस मकसद से धन की कटौती तथा दूसरे चीज़ों पर हम खर्च कर देते हैं। यूपीए सरकार ने न सिर्फ धन की पूरी तरीके से शिक्षा पर आश्वासन दिया, बल्कि इसे बढ़ा करके सरल सकल घरेलू उत्पाद छः फीसदी कराने का वचन दिया था। तो कह सकते हैं कि गाँव में किस प्रकार से शिक्षा को बढ़ाया जा सकता है, गाँव के लोगों को किस प्रकार से जागरूक बनाया जा सकता है, गाँव में किस प्रकार की समस्या हैं, उन सारी समस्याओं पर हम फीचर लिख सकते हैं। करें शिक्षा में जो जीडीपी का हम चार परसेंट खर्चा करते थे, यहाँ पर जो यूपीए शब्द आ रहा है, यूपीए का मतलब होता है कि भैया कांग्रेस समझ लो, ठीक है, जैसे अभी एनडीए की सरकार है तो बीजेपी की सरकार, तो समझ ले कांग्रेस की सरकार ने बोला था कि हम जीडीपी का चार परसेंट एजुकेशन पर खर्च करेंगे, हो रहा है, लेकिन बोला था हम इसके बढ़ा करके छः परसेंट करेंगे, लेकिन वह एजुकेशन का, एजुकेशन पर जीडीपी का जो छः परसेंट है वो खर्च नहीं हो पा रहा है। तो इसी को लेकर के करें कि हम एजुकेशन पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें, Education Centre में ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या करें, आर्थिक सपोर्ट करें और एजुकेशन को बढ़ाएँगे, तभी गाँव में लोगों, अगर गाँव में शिक्षा का प्रसार होगा तो गाँव के लोगों की जो समस्या होगी वो ज़्यादा सुधार होगा। यानी गाँव में शिक्षा के प्रसार के लिए गाँव की जो समस्याएँ हैं, बिजली है, पानी है, सड़क है, इन सभी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके स्कूलों में गाँव के जो स्कूल हैं उनकी जो स्थिति है काफ़ी जर्जर बनी हुई है, वहाँ पर टीचर सही समय से नहीं आते हैं, सही पढ़ा नहीं पा रहे हैं, या स्कूल की जो बुनियादी ज़रूरतें हैं वह सही नहीं, इन सभी चीज़ों को भी हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके फीचर लिख सकते हैं कि गाँव में भी शिक्षा का जो प्रसार है जो वो भी बेहतर ढंग से, यानी गाँव में भी सड़क है, बिजली है, पानी है, इन समस्याओं को भी हम लिख सकते हैं। और आज जो ग्राम पंचायतें हैं वह किस प्रकार से ग्रामीण विकास योजनाओं को काम के जरिए आज गाँव में गाँव में विद्युतीकरण हो, गाँव की गलियों में लाइट लगवाना हो, खड़ंजा बिछवाना हो, ठीक है, जल के लिए काम करना हो, महिलाओं को साक्षर बनाना हो, गाँव की महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाना, इन सभी विषयों पर हम क्या कर सकते हैं, फीचर बना करके लिखा जा सकता है। गाँव में जो विद्युतीकरण है या सर्व शिक्षा अभियान है, राष्ट्रीय रोजगार, यानी अगर मैं बात करूँ तो केंद्र सरकार गाँव को टारगेट करके हजारों योजना चलाती है भैया, ठीक है। जैसे ग्रामीण विद्युतीकरण योजना है, गाँव में बिजली पहुँचे, ठीक है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, गाँव के लोगों का स्वास्थ्य अच्छा हो इसके लिए योजना चलाता है। सर्व शिक्षा अभियान गाँव के लोगों को टारगेट करके चलाई जाए। तो गाँव जो हमारी सरकारें तमाम तरह की योजना चला रही हैं, इसका लाभ गाँव के लोगों को मिले, इस विषय पर भी हम क्या कर सकते हैं, फीचर बना करके लिख सकते हैं, ठीक है। गाँव का विकास किस प्रकार से हो, तो इन सभी को हम विषय बना करके फीचर लिखा जा सकता है। तो गाँव के लोगों का सामाजिक समस्याओं पर भी फीचर लिखे जा सकते हैं। गाँव में अक्सर हम देखें जैसे सड़क है, बिजली है, पेय पानी है, स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ रहती हैं। इन समस्याओं का प्रयास करने की ज़रूरत है ताकि लोगों में अशिक्षा, अंधविश्वास और स्वास्थ्य संबंधी जागरूकता हो। गाँव में भैया रेडियो, टेलीफोन, टेलीविज़न, परिवहन की सुविधा पहुँचे। यानी कह सकते हैं गाँव की, अगर गाँव में टेलीफोन, रेडियो और पानी, सड़क, बिजली, अगर सभी समस्या, अगर सभी सुविधाएँ पहुंचेंगी तो गाँव की जो समस्या है वो काफ़ी हल हो जाएगी। गाँव के विकास को लेकर के हम क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं। और गाँव में जो अनेक कुरीतियाँ हैं, जो झाड़ फूंक हैं, जो अंधविश्वास हैं, उनको भी अगर शिक्षा का प्रसार होगा और वैज्ञानिक दृष्टिकोण, अगर गाँव के लोगों में भैया वैज्ञानिक दृष्टिकोण आएगा, नई सोच आएगी, पुरानी मान्यताओं पर जो गाँव चल रहे हैं अगर वो नई मान्यता आएंगी तो गाँव में जो अंधविश्वास हैं, जो कुरीतियाँ हैं, उन अंधविश्वासों और कुरीतियों पर हम पा सकते हैं, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को हम भी क्या कर सकते हैं, विषय बना करके फीचर लिखा जा सकता है। गरीबी में बिता रहे जीवन, अधिकांश माता पिता अपने बच्चों को इसलिए स्कूल नहीं भेजते हैं क्योंकि उनके पैतृक पेशे से जुड़े रहना ही उनके लिए लिखाई पढ़ाई का कोई अर्थ नहीं। तो गांव में एजुकेशन, शिक्षा का प्रसार हो, इसके लिए भी हम क्या कर सकते हैं, काम कर सकते हैं, इसके लिए भी काफ़ी प्रयास किया जा सकता है, ठीक है। इसके लिए भी गांव में जो छुआछूत है, जो जातिवाद है, जो अंधविश्वास है, इन सभी चीज़ों पर भी हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके, सब्जेक्ट बना करके फीचर लिखा जा सकता है। तो गांव में इन सभी चीज़ों पर लोकचार संबंधी फीचर भी गांव के लोगों पर लिखा जा सकता है। लोकचार में देखिए क्या है, अधिकांश शहरी जीवन की चमक दमक से प्रभावित होकर के ग्रामीण समाज में अनेक अचानक आधुनिक सुविधा के प्रति लोगों का आकर्षण बढ़ा है। यानी शहर के लोगों में जो शहर का जो ग्रामीण है वह चमक दमक से काफ़ी प्रभावित हो रहा और आकर्षण बढ़ रहा है, ठीक है। लोक जो परंपराएं हैं उनको जीवित रखना जरूरी है। होली है, दिवाली है, दशहरा है, तीज है, अनेक त्यौहार का जो तरीका है उनमें गाने बजाना, मनोरंजन के साधन का इस्तेमाल कहीं अधिक हो रहा है। गांव में भी पुराने रूप में विद्यमान है। जिन ग्रामीण समाजों का लोग शैक्षिक रूप से पिछड़े हैं वहाँ लोक परंपराएं अधिक सुरक्षित हैं। जिन ग्रामीण समाजों में लोग पढ़े लिखे अधिक हैं उनका शहरों से संपर्क लगातार बन रहा है, वहाँ लोक परंपराएं धीरे धीरे विलुप्त हो रही हैं। गांव में पहले लोग गोंड, धोबी, अहिर जातियों को अपने लोकगीत और नृत्य हुआ करते थे, उन्हें गाने और प्रस्तुत करने के तरीके थे। धोबी गान और नृत्य नाटक जहाँ मुख्य रूप से मृदंग और छोटी झाल का इस्तेमाल किया जाता था। तो कह सकते हैं कि गांव में जो रीति रिवाज हैं, गांव भी शहरों की तरह बदलते चले जा रहे हैं। गांव का जो भाईचारा है, गांव में जो लोक परंपरा हैं, वह भी धीरे धीरे जो विलुप्त हो रहे हैं, इन पर भी हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके इन पर भी क्या किया सकता है भाई मेरे, फीचर लिखा जा सकता है। इसलिए गांव की जो लोक परंपराएं हैं वह परंपराएं क्षीण ना हो, गांव में भी लोक परंपराएं बढ़ें या उनका सृजन हो या उनको बढ़ाया जा सके। इनके भी आज गांव में बात करें तो गांव का जो भाईचारा बिल्कुल ख़त्म हो रहा। गांव में जो पहले रीति रिवाज, जो उत्सव, जो धर्म जिस प्रकार से मनाए जाते थे, आज उस प्रकार से हम उन चीज़ों को नहीं मना पा रहे ना। तो इन सभी विषयों पर हम क्या कर सकते हैं, सब्जेक्ट बना करके यानी विषय बना करके फीचर लिखा जा सकता है। गांव में जो पहले नृत्य था, जो संगीत था, जो गायन था, वह धीरे धीरे जो विलुप्त हो रहा है, उन पर भी हम विषय बना करके फीचर लिखा जा सकता है, ठीक है। इन सभी चीज़ों पर जैसे गांव में पहले जैसे इन्होंने बोला आला है, बिरहा है, होली है, कजरी है, कीर्तन है आदि ये परंपराएं हुआ करती थी, ठीक है। तो गांव की जो लोक परंपराएं हों, वो गांव की जो लोक परंपराएं, वह लोक परंपराएं हमारे समाज में जीवित रहें, इसके लिए भी हम विषय बनाकर इन पर भी हम फीचर लिख सकते हैं। आज जिस प्रकार से आज के 40 साल 50 साल पहले जैसे हम त्यौहार मनाते थे, कोई भी त्यौहार हो, क्या आज हम उस प्रकार से मना रहे हैं? नहीं मना पा रहे हैं ना। तो पहले की जो लोक रीत है, जो परंपरा है, जो कल्चर है, वह कल्चर हमारे गांव में धीरे धीरे जो विलुप्त हो रहा है या धीरे धीरे जो कम हो रहा, आज गांव भी पूरी तरीके से शहर बन चुके हैं, ठीक है। तो गांव जो है उनकी जो मूलभूत चीज़ें हैं, जो गांव का आकर्षण है, वह बना रहे या धीरे धीरे उसका ह्रास ना हो, इन सभी चीज़ों पर हम क्या कर सकते हैं, विषय बना करके क्या कर सकते हैं, गांव में जो चित्रकला हैं, जो लोक कला हैं, जो धीरे धीरे विलुप्त हो रही हैं, उन पर भी हम विषय बना करके क्या कर सकते हैं, फीचर लिखा जा सकता है, ठीक है, इन भी विषय को। और नेक्स्ट देखेंगे तो लगभग लगभग ये जो आपका चैप्टर है, चैप्टर नंबर जो आपका ये शायद सोलहवां चैप्टर है, ठीक है, चैप्टर नंबर सोलह है, ग्रामीण लेखन पर किस प्रकार करेंगे, ये चैप्टर जो आपका लगभग समाप्त हो गया, ठीक है। चैप्टर नंबर सोलह जिसमें इसमें था, यानी ग्रामीण लोगों के लिए किस प्रकार से फीचर लिखा जाता है। तो गांव के लोगों एग्रीकल्चर सेक्टर को बेस बना करके आप लिख सकते हैं। गांव में जो पूरी तरीके से जीवन बदल रहा है, गांव की जो लोक परंपराएं धीरे धीरे कम हो रही हैं उनको भी लेना, गांव की जो समस्याएं हैं उन पर भी आप विषय बना करके क्या कर सकते हैं, फीचर लिख सकते हैं, इन पर भी विषय बना करके फीचर लिखा जा सकता है, ठीक है। क्या है चैप्टर नंबर सत्रह, ठीक है, चैप्टर नंबर सत्रह क्या है, पुस्तकों और पत्र पत्रिकाओं का समीक्षा, यानी पुस्तक और पत्र पत्रिका की हम समीक्षा किस आधार पे करेंगे। तो सबसे पहले इसमें है, इसमें देखिएगा सेवनटीन पॉइंट थ्री, सत्रह पॉइंट तीन क्या है, पुस्तक समीक्षा करने के विभिन्न पक्ष। यानी अगर आप पुस्तक की समीक्षा करते हैं तो किस आधार पे पुस्तक की समीक्षा करेंगे। पहले भाई पुस्तक का परिचय बताना पड़ेगा, फिर विषय का महत्व है, फिर आलोचनात्मक मूल्यांकन है, फिर प्रकाशन संबंधी सूचनाएं, ठीक है, ये हो गया। उसके बाद अगर हम बात करें तो सेवन चैप्टर नंबर सत्रह में अगर आप देखेंगे एक अच्छे समीक्षक के गुण, यानी एक अच्छा जो पुस्तक समीक्षा का मतलब समझते हो, जैसे एक किताब है, मैंने किताब पढ़ ली है तो किताब के बारे में बता रहा हूँ, किताब अच्छी है, किताब खराब है, आप लोगों को पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए, किताब बेस्ट है, खरीदो या ना खरीदो, इसको बोले, ठीक है। यानी एक प्रकार की आप जो बताते हैं ना कि मान लो कि आपको मैंने कोई किताब दी, आपने पढ़ लिया, तो आप उसकी समीक्षा करो, भैया किताब सही है गलत है, इसमें जो बातें कही गई ठीक हैं या अन्य लोगों को पढ़ना चाहिए, सजेशन दोगे नहीं दोगे, उसी को बोलते हैं पुस्तक समीक्षा। यानी एक अच्छा जो पुस्तक समीक्षा करने वाला व्यक्ति है उसमें कौन-कौन से गुण होना चाहिए, ठीक है, और पुस्तक समीक्षा की क्या-क्या विशेषताएं होनी चाहिए, ठीक है, इन सारी चीज़ों को हम देखेंगे क्योंकि ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। चैप्टर नंबर सत्रह, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं, ठीक है। पुस्तक समीक्षा के विभिन्न पक्ष, यानी पुस्तक की अगर आपको समीक्षा करनी है तो आप किस कौन कौन सा पक्ष है। तो सबसे पहले पुस्तक का परिचय। भाई अगर आपको किसी भी पुस्तक के बारे में बताना है, किताब कोई छपी है, किसी ने कोई किताब लिखी है, उसकी आपको समीक्षा करनी है, तो आप पुस्तक का परिचय, पुस्तक का सही परिचय प्रस्तुत करना समीक्षक का मुख्य दायित्व, यानी पुस्तक का पूरी प्रकार से इंट्रोडक्शन अच्छे से देना चाहिए, ये जो समीक्षा कर रहा है उसको दायित्व है। समीक्षा लिखते समय आरंभ में पुस्तक के बारे में सामान्य जानकारी देनी चाहिए। मान लो आप किसी बुक का रिव्यू कर रहे हैं, समीक्षक वही रिव्यू जो जो करते हैं, ठीक है, यानी समीक्षा करते समय आपको किताब के बारे में जानकारी देनी चाहिए। सामान्य जानकारी का तात्पर्य है कि पुस्तक की कैसे लिखी गई है, पुस्तक में कौन क्या चीज़ें बताई गई हैं, पुस्तक कब लिखी गई है, किताब का महत्व क्या है, कौन सी विधि में लिखी गई है, इस तरह की जानकारी अपने पाठक को देनी चाहिए। मान लो तुम अखबार में लिख रहे हो, कोई एक किताब है उसका रिव्यू कर रहे हैं, तो किताब का जब आप रिव्यू कर रहे हैं तो बुक के बारे में, पुस्तक के बारे में आपको बताना पड़ेगा किसने लिखा, कब लिखा, क्यों लिखा, इसमें क्या-क्या लिखा है, किन चीज़ों पर बातें की गई हैं, इस प्रकार की जानकारी आपको देनी चाहिए, ठीक है। यानी पुस्तक का परिचय आपको पूरी तरह से, यानी जब भी आप किसी पुस्तक की समीक्षा करें तो इसमें करना चाहिए। उसके बाद विषय का महत्व, यानी इन इस पुस्तक में किन चीज़ों को विषय बनाया गया है, उस विषय का कितना महत्व, इस पर भी समीक्षा करनी चाहिए। पुस्तक का सामान्य परिचय देने के बाद, ठीक है, मान लो आप किसी बुक का रिव्यू कर रहे हैं तो पुस्तक का आपने सामान्य परिचय दे दिया, तो परिचय देने के बाद आपको पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु, यानी कौन-कौन से इसमें विषय हैं जिन पर चर्चा की गई है, जानना चाहते हैं कि पुस्तक का संबंध ज्ञान कहता है कि मसलन यह जो पुस्तक है साहित्य की पुस्तक है, कला पर भी बात की गई है, संस्कृति पर बात की गई, विज्ञान है, इतिहास है, भूगोल है, खेलकूद है, इस यानी ये पुस्तक जो है ये किस विषय पर लिखी गई है, इस विषय की जानकारी भी आपको देनी चाहिए, ठीक है। विषय के परिचय के साथ उसकी शैली बतानी चाहिए, यानी कौन सी शैली में लिखी गई भैया पुस्तक, निबंध शैली में है, आत्मकथा शैली, डायरी में, उपन्यास या कहानी टाइप में इस पुस्तक को लिखा गया, यानी या पुस्तक जो है वह उसमें कौन सा विषय है और कौन सी शैली में लिखी गई, यह भी अपने पाठक को आपको जानकारी देनी चाहिए अगर आप किसी पुस्तक की समीक्षा। फिर उसका आलोचनात्मक मूल्यांकन, यानी उस पुस्तक का नेगेटिव बात क्या है, नेगेटिव पॉइंट क्या है, यानी किसी भी पुस्तक का सामान्य परिचय देने से उस विषय वस्तु पर प्रकाश डालने के बाद पुस्तक समीक्षक को आलोचनात्मक मूल्यांकन की ओर अग्रसर होता है। यह बात ध्यान रखनी चाहिए। आलोचनात्मक मूल्यांकन परिचय परि, परि, परिचय को समीक्षा में अलग-अलग रखा जाए, यानी उस बुक जो आप, बुक का जो आप रिव्यू कर रहे हैं उसमें नेगेटिव पॉइंट क्या हैं, नकारात्मक बातें क्या हैं, या उस पुस्तक में किन बातों को नहीं कहा गया जिसमें उसमें लिखा जाना चाहिए, या पुस्तक किन बातों पर ज़्यादा कहती है, किन बातों पर कम कहती है। इस प्रकार से भी आप क्या कर सकते हैं, पुस्तक की समीक्षा कर सकते हैं। पुस्तक में जो नकारात्मक बातें हैं या जिन बातों को छोड़ दिया गया है, इसे भी पुस्तक समीक्षा करते समय आपको ध्यान में रखनी चाहिए। प्रकाशन संबंधी सूचना आपको देनी चाहिए, यानी ये जो पुस्तक है कब प्रकाशित हो गई है, इसका अनुवाद कब किया गया है, कौन सी पत्रिका में छपी है, यानी किसने इसको प्रिंट किया है, यानी पुस्तक के प्रकाशन स्तर और प्रकाशन संबंधी सूचना पाठक को देना चाहिए। पुस्तक यानी पुस्तक का प्रकाशन कैसे हुआ है, उसका मुद्रण का स्तर क्या है, कितना है, या उसमें प्रूफ संबंधी त्रुटियाँ कितनी है, पुस्तक पढ़ने से आ, क्या करती है, विश्वकोश आदि की गलतियाँ उसमें बताएँ। यानी पुस्तक जो है उसका प्रकाशन कब किया गया है, पुस्तक कितने में मिलेगी अगर आप लोगों को पढ़ना हो, या ये जो पुस्तक है कौन से प्रकाशन, कौन से पब्लिकेशन ने छापा है, इस प्रकार की जानकारी भी आपको क्या देनी चाहिए जब आप किसी पुस्तक की समीक्षा कर रहे हैं। ठीक है, किसी भी पुस्तक की समीक्षा करते समय हमें ये बताना चाहिए। अगला है, इंपॉर्टेंट है, देखिएगा, एक अच्छे समीक्षक, यानी अगर आप पुस्तक समीक्षा करें तो एक पुस्तक समीक्षा करने वाले में कौन-कौन से गुण होने चाहिए भैया। ठीक है, मान लीजिए कोई पुस्तक की समीक्षा कर रहा, तो पुस्तक की समीक्षा करते समय आप में किस प्रकार के गुण होने चाहिए। आपको एक अच्छा समीक्षक बनना है तो यह जरूरी है कि एक अच्छे समीक्षक के गुण कौन-कौन से होते हैं। पहली बात है कि समीक्षक की भाषा साफ सुथरी होनी चाहिए। भाई पूरा अगर आपको पुस्तक समीक्षक है तो आपकी भाषा बिल्कुल अच्छी होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए, स्पष्ट होनी चाहिए। ठीक है, ये सारे और कौन-कौन सी बातें उन पर भी हम बात करते हैं। विशेषज्ञता, यानी जो पुस्तक समीक्षक है वो विशेषज्ञ होना चाहिए। जिस विषय की आप पुस्तक की समीक्षा कर रहे हैं आप उस विषय के स्पेशलिस्ट हों, विशेषज्ञ हों, उस विषय के जानकार होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तभी तो आप, अगर मान लीजिए आप खेल, खेल से संबंधित हैं तो जिन व्यक्तियों ने खेल संबंधी विषयों पर पुस्तक लिखी है उन पुस्तकों की आपको समीक्षा करनी चाहिए। मान लो कि मैं खेल के बारे में जानता हूँ, मुझे फिल्म के बारे में बिल्कुल पता नहीं है, तो मैं जो फिल्म पत्रिका है जब जो फिल्म को लेकर के पुस्तक लिखी गई मैं उसकी समीक्षा नहीं कर सकता। यानी जिस सब विषय के बारे में आपको जानकारी है उसी विषय से संबंधित आपको पुस्तक की समीक्षा करनी चाहिए। यानी विशेषज्ञता आपको इम्पोर्टेंट है भैया, विशेषज्ञता।
सामान्य, विस्तृत सामान्य ज्ञान, ठीक है, देखिएगा, किसी खास क्षेत्र में निपुण होने के साथ साथ समीक्षक को यह भी अपेक्षा की जाती है उसका सामान्य ज्ञान अच्छा हो, इससे समीक्षक में समृद्धि होती है। मान लीजिए आप खेल कूद के विशेषज्ञ हैं, आपको राजनीति की सामान्य जानकारी आपको नहीं है, तो खेल पुस्तक में नस्लवाद, रंग भेद, खेलों का बहिष्कार आदि प्रसंग आए, यानी आप अगर एक पुस्तक समीक्षक बनना है तो आपको जर्नल नॉलेज आपका अच्छा होना चाहिए, सामान्य ज्ञान आपको अच्छा होना चाहिए, क्योंकि हर पुस्तक में हर विषय में अन्य संबंध से क्षेत्र, मान लीजिए आप एक खेल पत्रिका के समीक्षक हैं तो आपको राजनीति से संबंधित जो शब्द हैं उसको भी पता होना चाहिए। यानी अगर आपको एक अच्छा पुस्तक समीक्षक बनना है तो आपका जो सामान्य ज्ञान है वह काफ़ी अच्छा होना चाहिए, भाई ये भी बात है। अगला, पूर्वाग्रह मुक्त होना चाहिए, ठीक है, यानी आप अगर पुस्तक की समीक्षा कर रहे हैं तो उस पुस्तक, आ, पुस्तक को लेकर के आपके मन में किसी प्रकार का पूर्वाग्रह ना हो। भैया मान लो कि मैं फिल्म की पुस्तक समीक्षा करता हूँ और मेरे मन में फिल्मकारों के मन में लेकर के घृणा है, तो मैं कोई भी पुस्तक की अगर समीक्षा करूँगा फिल्म वालों की तो मैं हमेशा गलत गलत बताऊँगा ना। यानी अगर आपको एक अच्छा पुस्तक समीक्षक बनना है तो आपको पूर्वाग्रह जो होते हैं, ठीक है, उनसे मुक्त होना चाहिए, ठीक है। किसी के, किसी को लेकर के आपके मन में किसी प्रकार से ईर्ष्या ना हो, ईर्ष्या भावना नहीं होनी चाहिए। अगर मान लीजिए आपको किसी के किसी चीज़ में आपकी ईर्ष्या भावना है तो अगर आप उस विषय से संबंधित अगर पुस्तक की समीक्षा करेंगे तो आप हमेशा गलत बताएंगे। यानी पूर्वाग्रहों से मुक्त होकर के भैया, ठीक है, पूर्वाग्रहों से मुक्त होकर के एक अच्छे परीक्षा पुस्तक समीक्षक बना जा सकता है। दूसरा, सामान्य दृष्टि संपन्नता, समीक्षक की दृष्टि खुली होनी चाहिए। दृष्टि संगत संकीर्णता समीक्षक की कमजोरी बनाती है। दृष्टि संगीतक दो कारण है, ज्ञान, अज्ञान और किसी मानवता के। मान लीजिए आप पुस्तक समीक्षक हैं और आप जो हैं, मान लीजिए आप एक प्रकार से रूढ़िवादी हैं, पुरानी परंपराओं वाले हैं, तो आपको जो नई चीज़ों को हमेशा वो आपको खराब लगेगी। यानी आपकी जो दृष्टि होनी चाहिए एक बेहतर दृष्टि होनी चाहिए। यानी आपकी पुस्तक जो समीक्षक है उसकी दृष्टि में सभी समान होने चाहिए, सभी बराबर होने चाहिए, ऊंच नीच का भेदभाव नहीं होना चाहिए पुस्तक समीक्षक को, ठीक है। अगला क्या होना चाहिए, वस्तुनिष्ठता। वस्तुनिष्ठता का मतलब आता है कि एक परीक्षा समीक्षक में वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, यानी सभी दुर्ग्रहों और पूर्वाग्रहों को त्याग करके, यानी आपको किसी का भी पक्ष ना लें। यानी अगर आपको एक पुस्तक समीक्षक बनना है तो वस्तुनिष्ठता का मतलब यह कि आप निष्पक्ष होकर के पुस्तक की समीक्षा करें, यानी ट्रांसपेरी के साथ निष्पक्ष होकर के बिना किसी व्यक्ति का पक्ष लिए एक परीक्षा समीक्षक बना जा सकता है। वस्तुनिष्ठता होनी आप में इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर कोई व्यक्ति किसी का पक्ष लेता है, किसी का पक्षधर है, तो वह अच्छा पुस्तक समीक्षक नहीं बन पाएँगे। यानी अगर आपको अच्छा पुस्तक समीक्षक बनना है तो आपका मन में क्या ना वस्तुनिष्ठता होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। भाई अगर आप किसी विषय के बारे में निष्पक्ष तरीके से कह पाते हैं, बोल पाते हैं, लिख पाते हैं, तभी तो बनेंगे। अगर आपके मन में किसी को मन में किसी को लेकर के द्वेष है या किसी को लेकर के आप में पूर्वाग्रह है या किसी के मन किसी को लेकर के आपके मन में ईर्ष्या है तो आप पुस्तक की समीक्षा नहीं कर पाएंगे। यानी वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए। संतुलित लेखन, यानी अगर आप पुस्तक समीक्षक हैं तो आप जो लेखन लिखे हैं वह संतुलित होना चाहिए। यानी आप ये नहीं कि सारा नेगेटिव ही लिखते चले जाए। मैंने तुमको एक किताब दी, बोली भैया ये पुस्तक है, उसकी समीक्षा तुमने की, सारी नकारात्मक बातें ही बता रहे हो, उसमें कुछ पॉजिटिव बता ही नहीं रहे हो। यानी आपको एक संतुलित पुस्तक समीक्षक होना चाहिए। यानी अगर कोई व्यक्ति किसी पुस्तक की समीक्षा करे, अगर उसका भैया रिव्यू करे, तो उस पुस्तक में सकारात्मक और नकारात्मक दोनों बातों को बताए। ये नहीं कई बार सब अच्छा बताया जा रहा है, उसमें कुछ खराब ही नहीं है। यानी ऐसा भैया अगर तुमको कोई किताब दी, उसकी समीक्षा करनी, उसका रिव्यू करना है, ये नहीं है कि तुम सारी खराब बातें बताए जा रहे हो, उसमें कुछ अच्छा ही नहीं, सब, सब नेगेटिव बताए जा रहे हो, कुछ पॉजिटिव भी बताना है। यानी आपको अगर एक अच्छा पुस्तक समीक्षक बनना है तो आपको संतुलित लेखन लिखना पड़ेगा। यानी आपको सकारात्मक और नकारात्मक दोनों बातों को लिखना पड़ेगा। यानी ये नहीं आप नेगेटिव नेगेटिव लिखने लिखते चले जाओ या पॉजिटिव पॉजिटिव भी लिखते हो, तो दोनों प्रकार की बातें आपको बतानी जरूरी है, ठीक है। प्रशंसा भी करनी है और निंदा भी करनी, ये नहीं प्रशंसा प्रशंसा निंदा निंदा ही निंदा करता चला जा रहा है, ठीक है। सामाजिक दायित्व, यानी एक पूरा जो पुस्तक समीक्षक उसका सामाजिक दायित्व भी होता है। समीक्षक समाज का एक अंग होता है, समाज के प्रति उसका एक दायित्व होता है। पुस्तक पुस्तकों से पाठकों का परिचय कराना एक उसका सामाजिक दायित्व है। इसके माध्यम से वह ज्ञान के क्षेत्र में होने वाली हलचलों से लोगों को परिचय कराता है, उन्हें उसमें शामिल होने के लिए प्रेरित करता है। पुस्तक को पढ़ने की प्रवृत्ति किसी समाज के सभ्य और सुसंगत होने की निशानी है, इसलिए पुस्तक समीक्षक का दायित्व बढ़ जाता है। पुस्तक का चयन करने से लेकर के समीक्षा लिखने तक उसे अपने कार्यों में सामाजिक पहलुओं को, यानी आप अगर किसी पुस्तक की समीक्षा करें तो आप उस सामाजिक दायित्व को निभाएं, यानी समाज को इस पुस्तक से क्या फ़ायदा होगा, क्या लाभ होगा, क्या हानि होगा, उसको भी आपको बताना चाहिए। ये नहीं कोई पैसे लेकर के पुस्तक की समीक्षा कर दिया, सब अच्छा बता दिया, समाज के लिए खराब किताब है और आप अच्छा बता रहे हैं। यानी एक जो आपको समीक्षक बनना है तो आपको सामाजिक दायित्व भी निभाना आना चाहिए। आप सामाजिक दायित्व की भी पुस्तक समीक्षक की विशेषताएं क्या होती है, जैसे हमने बात की वस्तुनिष्ठता, भैया किसी का पक्ष नहीं लेना है, ठीक है, बल्कि सारी अच्छी बातें बतानी है, ठीक है। पुस्तक समीक्षक में क्या है, वस्तुनिष्ठ होना चाहिए, ठीक है, पूर्वाग्रह नहीं है, यानी एक निष्पक्ष होकर के, ठीक है, नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों बताए।
ठीक है, और एक निष्पक्ष तरीके से ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए पुस्तक समीक्षा अगर आप कर रहे हैं। पूर्वाग्रह, किसी के, किसी को लेकर के आपके मन में किसी प्रकार का द्वंद्व ना हो या किसी प्रकार किसी को लेकर के आप मन में घृणा या द्वेष नहीं होना चाहिए। यानी यानी मान लो आपको खेल अच्छा नहीं लगता है और खेल की पुस्तक की अगर समीक्षा करोगे तो आप खराब बताओगे, फिल्मकार अच्छे आपको अच्छे नहीं लगते हैं, अगर फिल्म पत्रिका की समीक्षा करोगे तो आप गलत बताओगे। यानी पूर्वाग्रह से मुक्त होकर के क्या करूँ, किसी भी पूर्वाग्रह से यानी किसी भी दूषित मानसिकता से मुक्त होकर के हमें पुस्तक की समीक्षा करनी चाहिए। प्रासंगिकता, यानी किसी भी पुस्तक की अगर आप समीक्षा करें तो प्रासंगिक, यह कितना सही है, कितना यूजफुल है, कितना प्रासंगिक है और आज के समाज में यह कितना उसको बताएगी, समझाएगी, प्रासंगिकता भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, यानी प्रासंगिक भी होना महत्वपूर्ण है। केंद्रीय बिंदु की पहचान करना, यानी आप अगर किसी पुस्तक की समीक्षा कर रहे हैं तो वह पुस्तक किस विषय पर बात करती है, उसका केंद्रीय बिंदु क्या है, किस विषय पर वह आधारित है, इस बात को भी आपको बताना चाहिए। अगर आप किसी पुस्तक की समीक्षा करें तो उसका उद्देश्य क्या है, उद्देश्य भी आपको क्लियर करना चाहिए। किसी भी पुस्तक की अगर कोई व्यक्ति समीक्षा कर रहा है तो उस पुस्तक का उद्देश्य क्यों है, किन उद्देश्यों को लेकर के उस पुस्तक को लिखा गया। जैसे मान लो भैया की एक किताब है, कि किसी किताब को किन उद्देश्यों को लेकर के लिखा जाता, तो उद्देश्य भी वह क्लियर होने चाहिए और बिल्कुल क्लियरिटी के साथ उसको लिखना चाहिए, ठीक है। अगला, निजता, यानी आप अगर किसी पुस्तक की समीक्षा करें तो निजता का भी आपको ख्याल रखना चाहिए। प्राइवेसी इंपॉर्टेंट होती है भैया, तो प्राइवेसी का भी आप खास ख्याल रखें, ठीक है। और आपकी जो भाषा, किसी भी पुस्तक की समीक्षा करते समय आपकी भाषा अच्छी होनी चाहिए और शुद्ध होनी चाहिए और बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। गलत शब्दों का बिल्कुल भी आपको प्रयोग नहीं करना चाहिए। यही है पुस्तक की समीक्षा, ये आपसे आ सकता है। इसी प्रकार से चाहे आपको पुस्तक की समीक्षा करनी है, चाहे पत्र पत्रिकाओं की करनी है, तो दोनों की लगभग सेम ही होती है, इसमें किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता। 17.7 आ गया है। इसी के साथ आपका ये जो चैप्टर है लगभग क्या हो गया, समाप्त हो गया, ठीक है। 18 चैप्टर नंबर 18 क्या है, नाट्य प्रस्तुति, फिल्मों और कला प्रदर्शनियों की समीक्षा, ठीक है। अगर कोई नाट्य प्रस्तुति, सिम, सिंपल सा कहने का मतलब जो हमारा सिनेमा है, ठीक है, जो हमारी फिल्में हैं, जो हमारी मूवी है, उनकी समीक्षा अगर आपको करनी है तो आप कैसे करेंगे, ठीक है। भैया मान लो चैप्टर नंबर 18 सीरीज बात रहा कि मान लो कि एक फिल्म है, ठीक है, कोई भी फिल्म है, अभी पठान मूवी आई है ना, उसको लेकर के काफ़ी विवाद हो रहा ना, उसमें रंग को लेकर के, केसरिया एक गाना पता नहीं कौन सा है, ठीक है, बेशरम रंग, उसको लेकर के तमाम तरह की बातें हो रही हैं, ठीक है। तो उसी प्रकार से बोलूँ तो किसी भी मूवी की, किसी भी फिल्म की अगर आपको समीक्षा करनी है, ठीक है, तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा भैया, उसको फिल्म देख लिया आपने तो फिल्म, फिल्म के बारे में बताओ, वो फिल्म क्या है, फिल्म का नाम बताओ, फिल्म में क्या है उसको बताओ, फिल्म किस विषयों के बारे में बात करती है, ठीक है।
फिल्म में क्या क्या है, फिल्म में कैसा भैया एक्शन है, कैसका डायरेक्शन है, ठीक है, फिल्म में किसने अच्छी एक्टिंग की है, फिल्म किस विषय पर आधारित है, विषय, ठीक है, किस विषय पर, विषय बहुत इंपॉर्टेंट है। फिल्म क्या कोई भैया मान लो कि प्रेम कहानी है, ठीक है, प्रेम पे रू लिखी गई है, या कोई सामाजिक समस्या है, ठीक है, बहुत सारी आज तो सामाजिक, या कोई देशभक्ति से रिलेटेड, देशभक्ति से संबंधित फिल्म है, इस बारे में तो आपको रिव्यू करना पड़ेगा। तो वही हम बोल रहे हैं चैप्टर नंबर अट्ठारह में ही रहेगा कि अगर आप किसी फिल्म की समीक्षा करनी है, ठीक है भाई, फिल्म की समीक्षा करते समय आपको क्या करना पड़ेगा, ठीक है, तो फिल्म की आप अगर समीक्षा कर रहे हैं तो आपको क्या बताना पड़ेगा, तो सबसे पहले फिल्म समीक्षा में आपके गुण, उसकी सबसे पहले आप बताओगे, उसकी किसी भी फिल्म की समीक्षा करते समय आप फिल्म के बारे में आपको ज्ञान, विशेषज्ञ होने चाहिए, एक्सपर्ट। भैया कोई भी अगर फिल्म की समीक्षा करेगा, ठीक है, फिल्म की समीक्षा करते समय आपको क्या होना चाहिए, एक्सपर्ट, ठीक है, विशेषज्ञता होनी चाहिए। अब मान लो कि मैं फिल्म के बारे में काखा नहीं जानता हूँ तो मैं कैसे कर पाऊँगा, यानी एक्सपर्ट होना चाहिए। दूसरा, वस्तुनिष्ठता। वस्तुनिष्ठता का सिंपल सा भैया मतलब ये होता है कि अगर आप किसी फिल्म का रिव्यू कर रहे हैं तो आप, ठीक है, उसके पॉजिटिव, सकारात्मक, सकारात्मक और नकारात्मक दोनों चीज़ों को आपको बताना चाहिए। किसी भी फिल्म का अगर कोई रिव्यू कर रहा है तो सकारात्मक और नकारात्मक वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए, यानी आप किसी का पक्ष ना ले, निष्पक्ष होकर के, निष्पक्षता के साथ, निष्पक्षता के साथ आपको क्या करना चाहिए, उस फिल्म का रिव्यू करना चाहिए। दृष्टि संपन्नता, यानी आप जो आपकी दृष्टि से कोई चीज़ बचनी चाहिए, आप फिल्म के बारे में बेहतर आपकी सोच और समझदारी होनी चाहिए। किसी भी फिल्म की अगर आप रिव्यू कर रहे हैं, फिल्म का समीक्षा करते समय आप फिल्म के बारे में बेसिक बताएं, फिल्म किस विषय पर उसको बताएं, फिल्म में किन विषयों को उठाया गया उसके बारे में पूरी बात करें, निष्पक्षता के साथ उसको लिखें। आप एक्सपर्ट भी होने चाहिए। और अगर वह जो फिल्म है वह दूरदृष्टि की बात करती है या फिल्म किसी सामाजिक समस्या पर बात करती है, तो फिल्म जिस सामाजिक समस्या पर बात करती है, क्या उस सामाजिक समस्या को जिस प्रकार से समाज में है वह समस्या, वो ऐसी बात करती है, या फिल्म किसी विवाद को तो नहीं उठाती है। अगर फिल्म ऐतिहासिक, इतिहास पर है या ऐतिहासिक विषयों पर फिल्म बनाई गई है तो क्या जो ऐसा इतिहास है उसको प्रस्तुत कर रही है, इस पर भी आपको दृष्टि होनी चाहिए, ठीक है। तो यानी आज तो फिल्म को लेकर के काफ़ी विवाद हमारे देश में होता ही रहता है। आप देखते होगे ना, हर फिल्म को लेकर के 2000 अगर आप देखोगे, बहुत अगर आप देखोगे आज के समय में, अभी मैंने बोला ना पठान मूवी आई है ना, तो पठान मूवी में क्या एक गाना है, ठीक है, उसको लेकर के विवाद हो रहा। बहुत समय पहले, आज के अगर बात करेंगे, कुछ समय पहले एक मूवी आई थी, ठीक है, इसमें आपने देखा होगा उसको लेकर के काफ़ी उसमें विवाद हुआ था, जिसमें रानी पद्मावती, पद्मिनी जो है उसको लेकर के काफ़ी विवाद था, अलाउद्दीन खिलजी वो जो पूरा मूवी बनी है, ठीक है। तो फिल्मों को लेकर के जो विवाद है उसको क्यों, क्योंकि फिल्म की समीक्षा, ठीक है, तो मान लीजिए अगर तुमको किसी फिल्म का समीक्षा करना है, तुमको किसी फिल्म का रिव्यू करना है, तो भैया कैसे करोगे, ठीक है। तो किसी भी फिल्म समीक्षक के, यानी कला समीक्षा, कला वही होती, कला समीक्षक लिखेगा, अरे कला आर्ट हो गया, ठीक है, कला समीक्षक, कला समीक्षक में क्या क्या गुण होनी चाहिए समीक्षा अगर आप करें तो कला समीक्षा वही फिल्म है, भूल मत जाना, याद रखना कला समीक्षक में। और अगर कोई कला समीक्षक उसकी भाषा कैसी होनी चाहिए, भाई भाषा तो अच्छी होनी चाहिए, क्लियर होनी चाहिए, सुस्पष्ट होनी चाहिए, ठीक है। आप शब्द ना बोले, आपको अच्छे से प्रस्तुत उसको करना चाहिए, विश्लेषण अच्छे से करें, यानी आप उसका जो विश्लेषण कर रहे हैं, विश्लेषण आपको बिल्कुल अच्छे से करना चाहिए। शीर्षक, फिल्म का जो शीर्षक है उस शीर्षक को लेकर के बताना चाहिए कि फिल्म का जो शीर्षक रखा गया है वह ऐसा क्यों रखा गया है, फिल्म क्या शीर्षक जो बताया गया उस शीर्षक के अनुसार है या नहीं है। फिल्म भैया बच्चों पर आधारित है, ठीक है, या सामाजिक समस्या है, ठीक है, किस पर है ये फिल्म, ये सारी बातें आपको करनी चाहिए, ठीक है। अच्छे समीक्षक में क्या-क्या आपको गुण होने चाहिए, ठीक है। कला समीक्षक के लिए आवश्यक योग्यता, भाई योग्यता तो पहली यही कि आपको एक्सपर्ट होना जरूरी है, तभी तो आप करेंगे। दूसरा, आप निष्पक्ष होने चाहिए, निष्पक्षता आप में होनी चाहिए, तभी तो आप किसी फिल्म की समीक्षा करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको होनी चाहिए। तो ये चैप्टर नंबर जो आपका था क्या, चैप्टर नंबर 18, इसी में यही आएगा। नाट्य प्रस्तुति, भाई जो नाटक होते हैं, कोई नाटक है जो रंगमंच पर आता है उसकी समीक्षा भी, फिल्म समीक्षा हो या प्रदर्शनी समीक्षा हो, सारी सेम सिमिलर ही होती है, ठीक है। तो इसकी समीक्षा आप, यानी आप इसका रिव्यू किस प्रकार से करेंगे, तो इस प्रकार से इसमें क्वेश्चंस आ सकते हैं इस बार, ठीक है। तो इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चैप्टर नंबर 19 है क्या, साक्षात्कार तैयारी और संपादन। भी अगर कोई साक्षात्कार है, ठीक है, ये तो सबको आपको वैसे भी पता होगा, साक्षात्कार तो बहुत पढ़ रखा होगा आप सबने। भाई इंटरव्यू अगर हो रहा है, ठीक है, इंटरव्यू साक्षात करते समय क्या-क्या तैयारी करनी चाहिए। मगर आप मान लीजिए आपका इंटरव्यू लेना है, ठीक है, ये करें तैयारी, तो माई मान लीजिए अगर मुझे किसी का इंटरव्यू लेना है तो उसके बारे में मैं पहले क्या करूँगा, व्यक्ति का निर्धारित करूँगा, भैया मुझे किसका इंटरव्यू लेना है, मुझे किसी नेता का लेना है, ठीक है, मुझे किसी राजनेता का यानी नेता राजनेता एक अभिनेता यानी हीरो का लेना है, मुझे किसी व्यापारी का इंटरव्यू लेना है, यानी पहले उसको क्लियर करूँगा, यानी ठीक है, फिर मैं उसके क्या मांगूँगा, अनुमति लूँगा। मान लीजिए मुझे किसी मुख्यमंत्री का इंटरव्यू लेना, मुख्यमंत्री का, ठीक है, अनुमति लूँगा भाई मंत्री जी मैं आपकी इंटरव्यू करना चाहता हूँ, आप मुझे इंटरव्यू, नहीं व्यक्ति को डिसाइड करो फिर उससे अनुमति ले लो, ठीक है भाई कि मैं आपका इंटरव्यू करूँगा। फिर क्या करो, आवश्यक अध्ययन करो। भाई मान लीजिए तुमको मोदी जी का इंटरव्यू करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, सरकार में उन्होंने क्या बोला है, ठीक है, या सरकार उनकी क्या क्या योजना चला रही है, सरकारी योजना कितनी सफल हैं, यानी उस पर आपको क्या करनी पड़ेगी, रिसर्च करनी पड़ेगी। यानी किसी भी इंटरव्यू की तैयारी करने के लिए आप पहले व्यक्ति को डिसाइड करो भैया किसका इंटरव्यू लेना है, फिर उसे आपको अनुमति लेनी पड़ेगी, भाई आपका कब इंटरव्यू ले सकते हैं, किस टाइम हम आपके यहाँ पर आ सकते हैं, आप कितना समय दे सकते हैं, इस बारे में पूरा आपको अनुमति लेनी चाहिए। फिर उसके लिए रिसर्च करो जिसका इंटरव्यू लेने, इंटरव्यू लेने से पहले आपको बहुत सारी रिसर्च, तभी तो आप सवाल तैयार करके जाएंगे, तभी तो फटाफट सवाल पूछेंगे। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साक्षात्कार का अंतिम रूप किस प्रकार, साक्षात्कार जो आरंभ आप किस प्रकार से करेंगे, किस विषय पर करेंगे, यानी किसी भी साक्षात्कार को अगर आरंभ करना है तो शुरुआत पहला सवाल क्या करेंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। बीच में आप किन किन विषयों को लेकर के उनसे पूछेंगे, ठीक है। संतुलन कैसे बनाएंगे, ये थोड़ी है कि आप नरेंद्र मोदी का इंटरव्यू कर रहे हैं और सारा पॉजिटिव पॉजिटिव ही कर रहे हैं, सारा उनका गुणगान ही हो रहा, तो आप अगर उनके नकारात्मक बिंदु, मान लीजिए कोई कोई किसी का राहुल गांधी जी का इंटरव्यू कर रहा है, ठीक है, तो मान लीजिए उसमें नेगेटिव नहीं, तो आप सकारात्मक और नकारात्मक दोनों चीज़ों में संतुलन किस प्रकार से बनाएंगे, ठीक है, ठीक है। यानी आप किसी व्यक्ति का इंटरव्यू ले रहे हैं तो इंटरव्यू का साक्षात्कार की शुरुआत कैसे की जाएगी, ठीक है, उसका आरंभ कैसे किया जाएगा, आरंभ किस प्रकार से करना, शुरू में कौन सा सवाल पूछना है, पहला सवाल क्या होगा, ठीक है। फिर केंद्रीय बिंदु को उभारना, यानी बीच में आप कौन कौन से सवाल, मुख्यतः आप किन विषयों को उनसे ज़्यादा सवाल पूछेंगे, ठीक है। और जब आपने इंटरव्यू किया है तो उसमें संतुलित नेगेटिव पॉजिटिव, मान लीजिए आप किसी नेता का इंटरव्यू ले रहे हैं, ठीक है, नेताजी से पूछो आपने जो बोला था वो काम हुआ कि नहीं हुआ, और नेताजी ने जो अच्छा काम किया वो भी बताओ, यानी उसमें आपको संतुलित करना जरूरी है। साक्ष किसी भी साक्षात्कार की संरचनात्मक रूप क्या होगा, यानी लिखित रूप, यानी आपका जो इंटरव्यू होगा वह किस प्रकार का होगा, वो अखबार में छपेगा, प्रिंट मीडियम पड़ेगा भाई लिखा हुआ छपेगा। साक्षात्कार का लेखन कैसा है उसको भी आपको देना चाहिए। आपने किसी का इंटरव्यू लिया तो आपको उसका शीर्षक कैसे देना है, हेडलाइन कैसे देनी है, तो इन सभी चीज़ों को भी हमें डिसाइड कर लेना चाहिए। शीर्षक आप किस पर, यानी किसी भी व्यक्ति का अगर आपको इंटरव्यू लेना है तो इन सभी चीज़ों को आपको क्या करना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए, खास करके साक्षात्कार की तैयारी कैसे करेंगे, ठीक है। उन्नीस पॉइंट नौ, उन्नीस पॉइंट चार, इसको ध्यान में रखना, और उन्नीस पॉइंट छः एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, इसलिए जो मैं बता रहा हूँ। तो भाई किसी भी व्यक्ति का अगर आपको इंटरव्यू लेना है तो सबसे पहले क्लियर कर लो कि इसका इंटरव्यू लेना है, ठीक है। परमिशन लेनी ज़रूरी है भैया कि तुम्हारा इंटरव्यू लेने कोई पहुंच गए, वो इंटरव्यू नहीं दे रहा है तो कैसे, बीच में पूछा तुमने परमिशन नहीं लिया और सवाल कुछ पूछ रहे हो जब आप कुछ दे रहा है, तो सारी चीज़ों को डिसाइड कर लेना चाहिए। और सबसे पहले किसी भी का इंटरव्यू लेने से पहले सवाल क्या पूछना है, सब यानी आपको पूरा होमवर्क करके जाना चाहिए ना। भाई किसी का इंटरव्यू लेने जा रहे हैं तो आपको होमवर्क करना आपके लिए ज़रूरी है ना, तो आप पूरा होमवर्क करके जाएंगे तभी तो अच्छा एक इंटरव्यू ले पाएंगे ना। तो ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, ठीक है।
सर एक बार और रिपीट करना।
क्या चैप्टर नंबर बीस है, ये आखिरी चैप्टर है क्या भाई, व्यक्ति चित्र, ठीक है। व्यक्ति चित्र में बीस पॉइंट पाँच, ठीक है, बीस पॉइंट छः और बीस पॉइंट सात, यही इम्पोर्टेंट है। व्यक्ति चित्र, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको देख लेते हैं, ठीक है, व्यक्ति चित्र को, ठीक है। तो इसमें पहले देखिएगा क्या है, व्यक्ति चित्र से अभिप्राय। पत्रकारिता में व्यक्ति चित्र का महत्वपूर्ण स्थान, यानी पत्रकारिता जो है उसमें व्यक्ति चित्र क्या है, उसका स्थान इंपॉर्टेंट है। व्यक्ति चित्र जिसे अंग्रेजी में प्रोफाइल कहते हैं, फीचर लेखन का एक अभिन्न अंग है। प्रोफाइल का शाब्दिक अर्थ है पार्श्व चित्र, यानी साइड व्यू, यानी रेखा चित्र, यानी जिसमें स्केच भी कहते हैं, या पार्श्व चित्र या रेखा चित्र किसी व्यक्ति का हो सकता है या किसी वस्तु का। फीचर लेखन के क्षेत्र में प्रोफाइल का एक ऐसा आरेख कहेंगे जिसे किसी व्यक्ति विशेष का संक्षिप्त परिचय दिया गया हो या किसी वस्तु का संक्षिप्त परिचय दिया गया, यानी किसी व्यक्ति का अगर हम प्रोफाइल बताते हैं, किसी वस्तु का प्रोफाइल बताते हैं, वही है व्यक्ति चित्र, ठीक है। व्यक्ति चित्र का अर्थ सिर्फ जीवन परिचय नहीं है, इसमें अक्सर पाया होगा कि समय-समय पर घटना, घटित होने वाली घटनाओं के कुछ कारणों की चर्चा भी की जाती है, ठीक है। यानी व्यक्ति चित्र यानी किसी व्यक्ति के बारे में जो व्यक्ति चित्र आता नहीं, जैसे किसी के बारे में तुम रेडियो वेडियो में सुनती होगी ना, भाई आज इनका जन्मदिन है, तो उनके बारे में पूरा उन्होंने क्या फिल्म बनाया है, क्या मूवी बनाया है, क्या कौन-कौन से गाना वाना गाया है, तो साथ है ना वही है सारा व्यक्ति चित्र, ठीक है। किसी व्यक्ति के बारे में जो जानकारी दी जाती है, जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है, उसका है व्यक्ति चित्र। व्यक्ति चयन के आधार, यानी व्यक्ति चित्र अगर आप बनाओगे किसी का तो किस आधार पे उसका चयन करोगे, उल्लेखनीय घटनाओं के आधार पे, ठीक है।
कोई आपको सामाजिक घटना है, कोई राजनीतिक घटना है, कोई सांस्कृतिक घटना है, उस आधार पे क्या कर सकती है, आप व्यक्ति चित्र बना सकते हो। मान लो कोई पर्यावरणविद जैसे सुंदरलाल बहुगुणा है, ठीक है, जो चिपको आंदोलन से रिलेटेड हैं, इन पर भी आप व्यक्ति चित्र बना सकते हो, ठीक है। जैसे राजनेताओं का व्यक्ति चित्र तो बहुत ज़्यादा बनता है, ठीक है, या जो फिल्म वाले हैं इनका व्यक्ति चित्र बहुत ज़्यादा बनता है, इनके ऊपर आधे घंटे का प्रोग्राम नहीं बनता है, किसी के ऊपर बेस प्रोग्राम है, उसी को बोलते हैं व्यक्ति चित्र, ठीक है। इसी को हम बोलते हैं व्यक्ति चित्र, किसी के स्थान, किसी के लिए जो व्यक्ति चित्र बनता है, ठीक है। किसी की जब पुण्यतिथि होती है, जन्मदिन होता है, ये हो गया ना भाई, मान लो किसी नेता का जन्मदिन है तो नेताजी के ऊपर आधे घंटे का जो प्रोग्राम बना रखा है, नेताजी ने क्या काम किया, क्या नाम है, उन्होंने कौन कौन से हासिल कर रखा है, तो बताते वही व्यक्ति चित्र है ना। किसी की पुण्यतिथि है, मान लो इंदिरा गांधी जी की पुण्यतिथि है, ठीक है, मान लो इंदिरा गांधी जी कैसे प्रधानमंत्री बनी, उन्होंने कौन कौन से फैसले लिए, देश के लिए उन्होंने क्या किया, इस प्रकार से आप आधे घंटे का जो प्रोग्राम बनाते हैं वही है पूरा व्यक्ति चित्र। यानी उस व्यक्ति के बारे में पूरा परिचय देते हैं और उस व्यक्ति ने किन समस्याओं का सामना किया है या उस व्यक्ति से हम क्या सीख सकते हैं, वही है व्यक्ति चित्र, ठीक है। हम्म, किसी का जन्मदिन है उस पर बना, जैसे 26 जनवरी 15, आम आदमी के आधार पर भी व्यक्ति चित्र बन सकता है, ठीक है। जो नॉर्मल पर्सन होते हैं उन पे ज्ञानवर्धक या रोचकता अगर किसी, किसी ने कोई किसी चीज़ में अगर कोई खास मुकाम हासिल कर रखा है तो उन व्यक्तियों पर भी क्या हो सकता है, व्यक्ति चित्र प्रकाशित किए जाते हैं या उन पर भी व्यक्ति चित्र बनता है। लेखन की तैयारी कैसे करेंगे? व्यक्ति चित्र के लिए आवश्यक अध्ययन करें। भी अगर आपको किसी का व्यक्ति चित्र बनाना है तो आपको लाइब्रेरी जाना पड़ेगा। मान लो कि मुझे जवाहरलाल नेहरू पर व्यक्ति चित्र बनाना है तो जवाहरलाल नेहरू के बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेनी पड़ेगी। मान लीजिए मुझे अटल बिहारी जी पर व्यक्ति चित्र बनाना है तो अटल बिहारी जी के लिए बहुत सारी जानकारी लेनी पड़ेगी, यानी आपको बहुत सारा अध्ययन करना पड़ेगा, बहुत सारा भैया रिसर्च करना पड़ेगा, ठीक है, तभी तो हम व्यक्ति चित्र को बना पाएंगे। दूसरा, अगर वो व्यक्ति मौजूद है तो आप उसका इंटरव्यू ले लें। मान लो कि मैं मोदी जी का जन्मदिन है, ठीक है, नरेंद्र मोदी का बर्थडे है, उन पर व्यक्ति चित्र बन रहा पूरा आधे घंटा का प्रोग्राम है, तो उसमें बीच उनके कुछ उनका इंटरव्यू ले लें, उसमें बीच बीच में वो बाइट चला दें, तो इस प्रकार से यानी साक्षात्कार, अगर वह व्यक्ति मौजूद है तो उस व्यक्ति का साक्षात्कार लेकर के भी उस व्यक्ति पर व्यक्ति चित्र बनाया जा सकता है, यानी उस पर प्रोग्राम, उनका जन्मदिन है या उनकी किसी की पुण्यतिथि है, इन चीज़ों पर भी हो सकता है। यानी अगर वह व्यक्ति मौजूद है, अगर उसका बर्थडे है तो उसका इंटरव्यू लेकर के भी हम व्यक्ति, जैसे सलमान खान है, बहुत सारे हीरो हैं, बहुत सारे खिलाड़ी हैं, प्लेयर होते हैं, जैसे सचिन तेंदुलकर हैं, विराट कोहली हैं, सलमान खान है, किसी का भी नाम ले लीजिए, इसमें आप जितने भी नाम मैं आपको बोल रहा हूँ, तो इसमें किसी का भी अगर आप बर्थडे है तो उसका इंटरव्यू लेकर के भी क्या आप कर सकते हैं कि व्यक्ति चित्र को क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं, ठीक है।
अध्ययन के लिए सामग्री का चयन करें, यानी सामग्री का, यानी आप व्यक्ति चित्र बनाते समय कौन-कौन सी किताबें लेंगे, कौन-कौन से फोटो यूज करेंगे, कौन-कौन से इमेजेज यूज करेंगे, इनका भी आप क्या कर लें, चयन कर लेना चाहिए। इनका भी हमें सिलेक्शन करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चयन बहुत इंपॉर्टेंट है। व्यक्ति चित्र के कौन-कौन के पक्ष हैं, यानी अगर आप किसी को व्यक्ति चित्र बनाओगे तो उसमें क्या-क्या चीज़ें आप बताओगे। तो सबसे पहले भैया आपको जीवन परिचय बताओ, ये व्यक्ति कौन है उसके बारे में पूरे डिटेल में, फिर उस कौन से क्षेत्र से आता है, वो खेल जगत का है, वो फिल्मकार है, वो हीरो है, वो नेता है, ठीक है, वो क-, अ, अ, समाज से समाज सेवी है, ठीक है, वो कौन है उसको बताओ। फिर उसने क्या-क्या काम किया, उसकी कौन-कौन सी उपलब्धियां हैं, ठीक है, उसने कौन-कौन सी उपलब्धियां हासिल की है, उसका हमारे देश में क्या योगदान है, या उस व्यक्ति से हम लोग कितना मोटिवेट हो सकते हैं, वो हमारे देश के लिए कितना महत्वपूर्ण है। इन सारी चीज़ों के यानी इन सभी पक्षों को हम व्यक्ति चित्र बनाते समय हम क्या कर सकते हैं, उसमें समेट सकते हैं, या उनमें भी क्या कर सकते हैं, हम उसमें लिख सकते हैं या लिखा जा सकता है। किसी भी व्यक्ति का अगर आप व्यक्ति चित्र बना रहे हैं तो इन चीज़ों को हम शामिल कर सकते हैं, ठीक है। व्यक्ति चित्र लेख, व्यक्ति चित्र का लेखन कैसे करें, व्यक्ति चित्र का आकार कितना होगा। वही अगर आप किसी का व्यक्ति चित्र लिख रहे हैं तो 400 से 600 शब्दों में लिखा जाएगा, 2000 शब्दों में लिखा जाएगा, 100 से 300 शब्दों में लिखना है। अगर किसी का व्यक्ति चित्र बताना है, यानी किसी का बर्थडे है तो उसके बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन दे देना, उसने क्या क्या काम क्या क्या होता है, थोड़ा बहुत आता नहीं है, वही कितना आकार में रहेगा, क्योंकि अखबार में छापना है तो उसका साइज कितना रहेगा, कितने शब्दों में लिखना है, यानी व्यक्ति चित्र का आकार डिसाइड करना चाहिए, ठीक है। फिर व्यक्ति चित्र की शैली किस प्रकार से लिखनी है, ठीक है, आरंभ कैसे करना है, शुरुआत कैसी करनी है, क्या किन किन चीज़ों को बताना है, ये शैली भी हमें डिसाइड करनी चाहिए, ठीक है। फोटो लगा करके आपको लिखना है, बिना विदाउट फोटो को लिखना है, इस प्रकार से भी है। जैसे मान लो कि अमिताभ बच्चन का जन्मदिन है तो उनके बारे में व्यक्ति चित्र कई बार छपता अखबारों में आता नहीं कि अमिताभ बच्चन का आज है जन्मदिन, अमिताभ बच्चन हुए 75 साल के, जन्मदिन मुबारक, और उनके बारे में पूरा 75 साल में उन्होंने जो जो किया है, कौन कौन सा फिल्म बनाया है, कहाँ पर मूवी बनाया है, कहाँ पर उनका जन्म हुआ है, कौन सी उनकी फिल्में फ्लॉप हो गई हैं, कौन सी फिल्मों में उन्होंने बहुत पैसा कमा लिया, तो इस पूरा आता नहीं अखबार में छप करके आधे एक पन्ने में, वही सारा व्यक्ति चित्र होता है, ठीक है। तो शैली डिसाइड कर लो भैया, ठीक है, किस शैली में उनको बताना है, ठीक है। व्यक्ति चित्र की भाषा आप किस प्रकार से लिखें, लैंग्वेज, लैंग्वेज इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई। लैंग्वेज, लैंग्वेज आपकी रोचक होनी, तभी तो कोई पढ़ेगा, रोचक, मज़ेदार, ज्ञानवर्धक होनी चाहिए। उसमें आपको कई सारे तथ्यों को भी देना चाहिए, डाटा भी आपको बताना चाहिए, ठीक है। संस्मरण हो, यानी अगर उनका उस व्यक्ति का अगर कोई यादगार आप उनसे मुलाकात की हो तो उसको भी आप उसमें लिख सकते हैं या बता सकते हैं। व्यक्ति चित्र को ज़्यादातर बोलचाल की भाषा में ही हमें लिखना चाहिए। उसका शीर्षक क्या देंगे व्यक्ति चित्र का, मान लो किसी का जन्मदिन है तो जन्मदिन का जो शीर्षक कैसे बनाएंगे, या किसी की पुण्यतिथि है आप उनको कैसे याद कर रहे हैं तो उसका शीर्षक किस प्रकार से देंगे, तो ये भी चीज़ें हमारे, जैसे मान लो कि बहुत सारे लोगों पर व्यक्ति चित्र बन सकता है, जैसे बाबा आमटे, मनीषा वर्मा, लक्ष्मण राव, लता मंगेशकर, ये भी बन सकता है भैया, लता मंगेशकर का बन सकता है। अभी थोड़े दिन पहले इनकी डेथ हुई ना, बहुत बड़ी संगीतकार थी लता मंगेशकर जी। लता मंगेशकर का अगर कोई भैया व्यक्ति चित्र बना रहा है तो लता मंगेशकर के बारे में बेसिक जानकारी, जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुई, पिता का नाम क्या था, माता का नाम क्या था, लता मंगेशकर जी ने कौन कौन से गाने गाए हैं, या लता मंगेशकर जी को कौन कौन से पुरस्कार मिले हैं, ठीक है, लता मंगेशकर जी का क्या क्या संगीत में योगदान है, कौन कौन सी इनकी फिल्में जो रही बहुत हिट रहीं जिनमें उन्होंने गाने लिखे हैं। इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, जब इस प्रकार चीज़ों को लिखेंगे तो यही होगा व्यक्ति चित्र हो गया, यही सारा व्यक्ति चित्र बना सकते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, व्यक्ति चित्र आ सकता है, शायद पिछली बार आया था। तो यहाँ पर ट्वेंटी पॉइंट नाइन देखोगे इसका क्या आ गया, सारांश आ गया। इसी साथ आपका ये जो चैप्टर है लगभग लगभग ये बीस के बीस चैप्टर हैं समाप्त हो गए हैं। थोड़ा जल्दबाजी में मैंने कुछ चैप्टरों को बताया है, लेकिन इतना ज़रूर मैंने बता दिया है कि अगर आप इसको एक बार देख लेंगे आपको समझ में आ ही जाएगा, ठीक है। वैसे वीडियो को भी आप दोबारा अगर प्ले करके देखना चाहते हो तो प्ले करके देख लेना, तुमको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है।